Hello everyone and welcome back to channel. देखिए आज हमारे पास ना rti act 2009 जो jammu kashmir से रिलेटेड है, jammu kashmir से जो जुड़ा हुआ है, आज हम उसके ऊपर क्या करेंगे यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए जैसे आपने देखा होगा कि सिलेबस में jkp constable के सिलेबस में अगर आप देखेंगे तो वहाँ दे रखा है सिर्फ rti act, ठीक है ना। अब rti act अगर 2005 होता तो आप मानते हैं कि rti act जो आप देखेंगे तो ये आपके पास सेंट्रल rti act है, ठीक है। या फिर अगर तो rti act 2009 तो फिर आप मान लेते हैं कि rti act 2009 जो है ये किससे आप देखेंगे तो jammu kashmir से, ठीक है ना। लेकिन आप देखिए यहाँ पर दूसरी चीज़ ये भी है कि rti act उन्होंने दे रखा है किसमें, GK with special reference to jammu and kashmir के बीच में दे रखा है, उस, उस, उस सारे में दे रखा है उन्होंने rti act, ठीक है ना। तो इसलिए सेंट्रल का भी करना है और जो jammu kashmir का उसको भी करना है। लेकिन बात यह है कि जो rti act jammu kashmir का ना अब इसको ख़त्म किया हुआ है। देखिए जैसे J and K reorganisation act 2019 आया है ना, उसके आने से इस rti act को ख़त्म किया हुआ है। मतलब अब हमारे rti act की यहाँ पर कोई भी प्रोविजंस जो हैं यहाँ पर, मतलब rti act है ही नहीं यहाँ पर। अब जो भी होगा ना वो rti, सॉरी, rti होगा, लेकिन वो jammu kashmir का नहीं होगा, जो jammu kashmir का खुद का बना हुआ था, ठीक है ना। अब वो हमारा जो भी होगा सेंट्रल होगा वो, ठीक है ना, मतलब ये 2005 वाला होगा, ठीक है। I hope जो अभी हमने करा है ये सारा आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। तो अभी हम जो करेंगे वो करेंगे कौन सा, जो rti act 2009 jammu kashmir का है ना, उसको हम क्या करेंगे यहाँ पर आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर एक एक क्वेश्चन करके देखते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, when was rti act first enacted in J and K? rti act जो है J and K में फर्स्ट टाइम इनेक्ट कब किया गया ये, ठीक, कब बना ये, ठीक है ना। 7 जनवरी 2007 को, आ, 7 जनवरी 2006, 7 जनवरी 2005 या 7 जनवरी 2004 को। कब बना ये? ये बना है 7 जनवरी 2004 को। देखिए अब यहाँ से एक चीज़ समझते हैं हम यहाँ पर। देखिए एक है हमारे पास rti act 2004, एक है हमारे पास rti act 2009 jammu kashmir का जुड़ा हुआ। सबसे पहली बार अगर आप देखेंगे ना तो jammu kashmir का जो rti act जो इनेक्ट हुआ था, मतलब जो बना था, वो बना था 7 जनवरी 2004 को। और इस एक्ट के जो रूल्स थे ना, आ, वो इशू हुए थे कब, तीस जून, 30 जून 2005 को। ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। अब देखिए इसी एक्ट को, ये सॉरी ये जो, हाँ ये जो rti act है ना, इसको क्या क्या करा गया, बाद में अमेंड करा गया। इसकी अमेंडमेंट लाई गई 2008 में, ठीक है। इस rti act 2008 में इसको क्या कर गया, अमेंड कर गया। देखिए इसके जो प्रोविजंस है ना, इसके जो प्रोविजंस हैं और जो सेंट्रल rti act के प्रोविजंस हैं, मतलब सेंट्रल rti act के जो प्रोविजंस हैं वो स्ट्रॉन्गर हैं किससे, इस rti act के प्रोविजंस से, ठीक है ना। तो उससे को देखते हुए जो सिटीजन्स थे जो jammu kashmir के, उन्होंने इस चीज़ के, मतलब इस चीज़ के खिलाफ रहे और उन्होंने कहा कि इस चीज़ को क्या करना चाहिए, बदलना चाहिए, और जो सेंट्रल rti act है उसके बिल्कुल उसके नज़दीक जो प्रोविजंस हैं, मतलब वही प्रोविजंस जो है हमें यहाँ पर क्या करनी चाहिए, लानी चाहिए, ठीक है ना। तो इस चीज़ को देखते हुए अगर आप देखेंगे आगे कि 2008 में तो इसकी अमेंडमेंट हुई, लेकिन उस वक्त अगर आप देखेंगे तो सरकार, सरकार बनने ही जा रही थी, मतलब इलेक्शंस होने ही वाले थे। उस टाइम ये चीज़ होती है कि जो एनसी है ना, जो ये इसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस है, इसने क्या करा था कि आपने मैनिफेस्टो में रखा था कि अगर हम क्या करते हैं पावर में आते हैं तो हम क्या करेंगे यहाँ पर ये जो rti act जो jammu kashmir का है 2004 वाला, इसको क्या करेंगे यहाँ पर हम इसको इसमें ख़त्म कर देंगे, ठीक है ना। और इसकी जगह जो हम लाएंगे वो बिल्कुल किसके ऊपर बेस्ड होगा, वो rti act 2005 के ऊपर होगा, मतलब सेंट्रल, अ, rti act के ऊपर वो होगा सारा, ठीक है। अब वो पावर में आ भी गई, ठीक है ना। उसने क्या करा फिर ये 2004 वाला rti act और साथ में 2008 में जो इसमें अमेंडमेंट हुई थी उनको क्या कर दिया, उनको ख़त्म कर दिया, ठीक है। और उसकी जगह रिप्लेस कर दिया किसको, rti act 2009 को, ठीक है। तो इस हिसाब से फिर हमारा rti act 2009 जो है वहाँ से वो शुरू हो जाता है, ठीक है। rti 2004 ख़त्म, 2009 शुरू हो जाता है, लेकिन आज की डेट में 2009 भी ख़त्म है। अब हमारा जो है वो कौन सा है, rti act 2005 है वो, ठीक है। I hope ये सारा क्लियर होगा आपको। चलिए अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास, when J and K RTI Act 2009 came into force. तो ये कब आया, इसमें, इसमें इफेक्टिव कब हुआ ये, ये ऑप्शन से हमारे पास इसमें आंसर देखेंगे तो वो हमारे पास कौन सा, डी पार्ट। 20 मार्च 2009 को ये आज Jk rti act जो है ये क्या हो जा-, हो जाता है, ये फोर्स में हो-, आ जाता है ये। अब देखिए 7 मार्च को इसको टेबल करा जाता है, ठीक है ना, और 12 मार्च से इसको क्या करा जाता है, 12 मार्च से पह-, पहले पहले इसको क्या कर दिया जाता है, इसमें जो लेजिस्लेटिव असेंबली या काउंसिल वहाँ से क्या कर दिया, पास कर दिया जाता है, ठीक है। और लास्ट में अगर आप देखेंगे तो इफेक्टिव हो जाता है ये कब, 20 मार्च 2009 से, ठीक है। अभी हमने बहुत सारी चीज़ें देखनी है, मिस नहीं करना आपने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, the Jk rti Act is based closely upon the central right to information act. किसके, अ, इसमें किस पर ये, अ, क्लोजली बेस्ड है, ये जो Jk rti Act है ये। अब हम मान लेते हैं Jk rti Act अगर आप देखेंगे तो 2009 की बात हो रही है ये, ठीक है ना। तो किसके ऊपर है ये, अ, एक्ट 2004 के, 5 के, ये फिर ये किसके, ये एक्ट 2004 5 के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास question 4, who was appointed as the first chief information commissioner of J and K. देखिए जब 2009 आया ना तो उसमें PIU पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर और APIU असिस्टेंट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जो है, देखिए ये दो, और साथ ही साथ अगर देखेंगे सेक्रेटरीट जो कमिश्नर किया उसको भी क्या करा गया था, इस्टेब्लिश करा गया था, ठीक है ना। और उसी के चलते फिर क्या हुआ था, एक फर्स्ट जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उनको भी बनाया गया था, ठीक है ना। तो ये बने थे कौन, सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो ऑप्शंस में आप देख लें तो मैं आंसर की बात करूं तो वो बने थे जी आर सूफी। कब बने थे, ये बने थे अट्ठाईस फेब, अट्ठाईस फरवरी 2011 को, ठीक है। 28 फरवरी 2011 को ये फर्स्ट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो थे हमारे jammu kashmir के थे, ठीक है। चलिए अब हम अभी हम करेंगे कौन सा, सेंट्रल का, लेकिन सेंट्रल के पूरे क्वेश्चन हमने करे हुए हैं, फिर भी आप ध्यान रखना यहाँ पर, ठीक है, मैं आपको बता दूंगा वो भी। What is the application fee for filing RTI application. देखिए चाहे सेंट्रल हो चाहे यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें कॉमन दिखेंगी आपको, ठीक है ना। तो एप्लीकेशन फ़ी कितनी है इसको, अगर आपको rti एप्लीकेशन क्या करनी है, आ, फाइल करवानी है, अगर आप दर्ज करवानी है इस एप्लीकेशन को, तो उसके लिए आपको कितनी फ़ी देनी पड़ेगी, 10 रुपये, 100 रुपये, 1000 या फिर 50, कितनी देनी पड़ेगी, 10 रुपये देनी पड़ेगी, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट है, in which language we can file the RTI application in J and K. किस लैंग्वेज में हम क्या कर सकते हैं, rti एप्लीकेशन को फाइल कर सकते हैं, इंग्लिश में, उर्दू में, हिंदी में या फिर सभी में। किस में कर सकते हैं ये? ऑल ऑफ द, सभी में हम क्या कर सकते हैं इनको, इसमें ये rti एप्लीकेशन क्या कर सकते हैं, फाइल करवा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारे पास, what is the time frame for the public authority to reply the RTI application. RTI application आपने क्या कर दिया, वहाँ पर फाइल करवा दी, दर्ज करवा दी है, ठीक है। तो उसमें आप देखेंगे पब्लिक अथॉरिटी जो है वो कितने दिनों के अंदर आपको क्या करेगी, वहाँ पर वो रिप्लाई करेगी, 15, 30, 45 या फिर 90। कितने दिनों के अंदर को करना पड़ेगा, 30 दिनों के अंदर करना पड़ेगा। नेक्स्ट है, under which section of RTI act 2009 an applicant can make a request for obtaining information. तो किस सेक्शन के अंडर, मतलब ये rti act 2009 के किस सेक्शन के अंडर जो है एप्लीकेंट जो है वो रिक्वेस्ट कर सकता है इन्फॉर्मेशन को ऑब्टेन करने में। हाँ, 3 है, 4 है, 5 है या 6 है, कितनी है ये? ये है सेक्शन 6। देखिए चलिए यहाँ पर एक चीज़ कर लेते हैं, जो Jk RTI act है 2009 का, Jk RTI act 2009, इसमें अगर आप देखेंगे तो सेक्शंस कितनी है, इसमें सेक्शन जो है ना वो है कितनी, 28, 28 है, ठीक है। और इसमें चैप्टर्स कितने हैं, चैप्टर्स इसमें 5, ये याद रखना, ठीक है। ओ, ये इस ओवरव्यू एक किस्म का देख लें आप, ठीक है। दूसरा आप देखिए सेंटर का, ये ये हमारी ये अब सेंटर का देखना 2005 वाला, ठीक है। तो कौन सा है वो, उसमें अगर देख सेक्शंस देखेंगे तो वो कितनी, 31 है, ठीक। और उसमें चैप्टर्स कितने हैं, 6, ये ध्यान में रखना, ठीक है। ये स्टेट का है और ये हमारा कौन सा है, ये सेंटर का है, ठीक है। चलिए ये होगा हमारे पास। अब हमारे पास कौन सा क्वेश्चन नंबर 9, देखिए क्या है, नंबर 9 है, what is the mode of payment of application fee for filing RTI. तो इसमें किस तरह से जो एप्लीकेशन फ़ी है ना, ठीक है ना, उसका मोड ऑफ पेमेंट हमें बताना है कि उसको फाइल करने के लिए मोड ऑफ पेमेंट क्या रहेगा। इसमें पोस्टल ऑर्डर से, बैंक ड्राफ्ट से करा सकते हैं, बोथ या फिर नन, बोथ से करवा सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है हमारे पास देखिए क्वेश्चन नंबर 10 क्या है ये, under which section of RTI act 2009 public authority is bound to provide information. तो किस rti दो हज़ार rti act 2009 की किस सेक्शन में जो पब्लिक अथॉरिटी है ना उसको क्या करना है, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी ही करनी है। किस सेक्शन में दे रखा है ये, ये दे रखा है सेक्शन नंबर 3। नेक्स्ट हमारे पास how many chapters are there in J and K RTI act 2009, कितने चैप्टर्स हैं, अभी हमने बात करा, ये कितने हैं, ये हैं 5 चैप्टर्स, 5 हैं Jk rti act 2009 और सेंट्रल में, सेंट्रल rti act 2005 में कितने हैं, 6 चैप्टर्स हैं, ठीक है। ये बार बार इसलिए बोल रहा हूँ ताकि ये चीज़ भूले ना, जितनी बार हम उसको क्या करेंगे, रिपीट करेंगे, ठीक है ना, इसका मतलब हम उसको रिवाइज कर रहे हैं और उतनी बार वो हमें क्या होगी, याद होगी और भूलने के चांसेस जो हैं वो कम होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, which section provides exemption from disclosure of information. तो इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोजर करने से ना कुछ सेक्शन ऐसी हैं जहां पर मतलब इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो इसमें कौन सी सेक्शन ये ऐसा प्रोवाइड करती है, इसमें 4 है, 6 है, 8 है या फिर 10 है, ठीक है ना।
वो है आपके पास कौन सी? आठ। ये कहती है कि आपने क्या करना है, इन्फॉर्मेशन जो है, मतलब कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन भी होती है जहाँ पर उनको डिस्क्लोज नहीं करना पड़ता, और ये कहती है कौन सी? आठ, सेक्शन आठ और सेक्शन नौ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है, what is the time period for providing information if it relates to life and liberty of a person. तो टाइम पीरियड हमें बताना है इस केस में, किस केस में, लाइफ और लिबर्टी के केस में, ठीक है ना। उस केस में जो आप देखेंगे इन्फॉर्मेशन जो प्रोवाइड करनी है उसमें कितना टाइम के अंदर उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना पड़ेगी, अड़तालीस दिनों में। देखिए यहाँ पर फोर्टी एट डेज है, फोर्टी एट आवर्स है, ठीक है ना, थर्टी डेज है, फोर्टी डेज है। तो यहाँ पर क्वेश्चन वो फोर्टी एट आवर्स भी दे सकते हैं, फोर्टी एट डेज भी दे सकते हैं। आंसर याद रखना ये फोर्टी एट आवर्स, अड़तालीस घंटे मतलब दो दिन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है ये, as per R T J K R T two thousand nine who is third party. Third party क्या है, कौन है? A person other than citizen making request for information. Next under which section other than citizen, ठीक है ना, याद रखना, under which section of J K R T act two thousand nine information can not be disclose. तो J K R T act two thousand nine की किस सेक्शन के अंडर जो है इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज नहीं कर सकते, अभी हमने बात करी है ये किस में, ये है सेक्शन आठ और सेक्शन नौ में। चलिए नेक्स्ट हमारे पास question number sixteen, how many sections are there in J K R T act two thousand nine. कितनी सेक्शन से अभी हमने बात करी है, कितनी है ये, अट्ठाईस से। J K R T act two thousand nine में कितनी है, अट्ठाईस है, और सेंट्रल में कितनी है, इकतीस है। Next which section provides for making an appeal to public authority. तो कौन सेक्शन जो है ये प्रोवाइड करती है कि इसमें अपील कर सकते हैं किसको, पब्लिक अथॉरिटी को, ठीक है ना। तो ये कौन सेक्शन बताती है इस चीज़ के बारे में, ये बताती है सेक्शन सोलह, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास कौन सा question number eighteen, which section provides the act not to apply a few organisation. कौन सी सेक्शन जो है ये प्रोवाइड करती है, ठीक है। सेक्शन सेवनटीन है, नाइनटीन है, ट्वेंटी वन या फिर ट्वेंटी टू, कौन सी है ये आपके पास है टू नॉट, इसमें act not to apply for organisation, वो अगर आप देखेंगे तो वो कौन सी सेक्शन ट्वेंटी वन है। नेक्स्ट हमारे पास कौन सा question number nineteen, which chapter deals with preliminary information. Preliminary आपको देखें तो शुरू में आपको पहला ही होगा वो, ठीक है ना, तो उसमें होगा वो कौन सा चैप्टर नंबर वन। नेक्स्ट है which section deals with third party information. तो इनमें से कौन सेक्शन जो है वो थर्ड पार्टी इन्फॉर्मेशन के साथ डील कर रही है, नौ है, दस है, ग्यारह है या फिर बारह है, कौन सी है ये, ये है सेक्शन नंबर ग्यारह। चलिए नेक्स्ट है question number twenty one, what is the time specified for making the first appeal. First appeal को अगर आपने फर्स्ट अपील करनी है तो उसके लिए कितना टाइम जो है वो इसमें स्पेसिफाई करा हुआ है, ठीक है ना, within thirty days of getting the reply of R T application, या फिर ये, या फिर ये, या फिर ये। देखिए क्या है इसमें तीस दिनों के अंदर अंदर, मतलब जब से आपको रिप्लाई मिलेगा उस rti एप्लीकेशन का, उसके आगे आने वाले जो तीस दिन होंगे उन तीस दिनों के अंदर आपने क्या करना है, अगर अपील करनी है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है which section deals with jurisdiction of courts. तो इनमें से कौन सेक्शन जो है ज्यूरिसडिक्शन ऑफ कोर्ट से डील करती है, वो करती है कौन सी, सेक्शन इक्कीस, ठीक है। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर पीडीएफ जो है ना एक आंसर के साथ ऑलरेडी हो गई है और बिना आंसर वाली भी है, ठीक है ना। तो आप आप ये बता देना कि अगर आपको सिर्फ आंसर वाली पीडीएफ चाहिए तो वो तो मैं करता ही हूँ, ठीक है ना। अगर आपको बिना आंसर वाली भी, अब बिना आंसर वाली भी आपको पीडीएफ चाहिए, ठीक है ना, तो वो भी आप मुझे कमेंट कर देना, तो मैं आपको वो पीडीएफ भी दोनों मतलब सेंड कर दूंगा, ठीक है ना, दोनों यहाँ पर आपको शेयर कर दूंगा यहाँ पर इसमें टेलीग्राम पर, ठीक है ना। तो आप एक बार प्रैक्टिस कर सकते हैं उसको लेकर इसमें बिना आंसर देके, ठीक है ना, क्योंकि उसमें आंसर होंगे नहीं मार्क, आंसर वाली जो होगी वो ये वाली होगी, ठीक है ना। तो आज तो इसमें हमारे पास आंसर तो आंसर के साथ ही कर रहे हैं, ठीक है ना। अब ये निकल गई तो फिर इसलिए इसी को ले लिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास which part of J K R T act deal with miscellaneous information. तो इनमें से कौन सा एक्ट इसमें Jk RTI act जो है मिसलेनियस इन्फॉर्मेशन के साथ मतलब कौन सा पार्ट जो है वो डील कर रहा है। अब देखेंगे तो यहाँ पर कौन सा चैप्टर 5, ठीक है। Next which section deals with appointment of state information commissioner, यहाँ पर कौन सा होगा chapter, which chapter of Jk RTI act, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास which section deals with in appointment of state information commission. तो स्टेटमेंट, इसमें स्टेट इन्फॉर्मेशन कमीशन को अपॉइंट करने के लिए मतलब उसकी पॉइंट को अपॉइंटमेंट को लेकर कौन सेक्शन डील करती है उस चीज़ को, वो करती है सेक्शन नंबर 12, 12 सेक्शन करती है। नेक्स्ट है हमारे पास question number 25, in case you are not satisfied with information provided by public authority what you can do. क्या होता है, आपको इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन मिली है लेकिन आप उस इन्फॉर्मेशन से सेटिस्फाई नहीं है, ठीक है ना, जो पब्लिक अथॉरिटी ने आपको दी है इन्फॉर्मेशन, ठीक है ना, उस वक्त आप क्या करेंगे, आप करेंगे you have to make the first appeal to appellate authority. तो आपको क्या करना, अपनी अपील करनी है, पहली अपील करनी है, किसको करनी है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसको करेंगे आप, अगर आपको ऐसा होता है तो अपीलेट अथॉरिटी को करेंगे आप, याद रखना ये चीज़, ठीक है। Next penalty provision under Jk RTI act 2009 is, ये यहाँ पर सीधा आप क्वेश्चन देंगे, आंसर भी यहीं पर साथ में। For each day of delay in providing information PIO had to pay penalty of RS 2500 per day and maximum amount should not be पच्चीस हज़ार। पच्चीस हज़ार से ज़्यादा दे नहीं सक, दे, देगा नहीं, लेकिन हाँ उस पर जो पेनल्टी पड़ेगी वो कितनी पड़ेगी, 2500 पर डे मिलेगी, ठीक है ना। अगर वो क्या करता है, मतलब पेनल्टी उसको अगर पड़ती है, ठीक है ना, अगर वो डिले करता है तो उस केस में फिर क्या करता है, उसको एक एक दिन का उसको इतना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन 25,000 से ज़्यादा नहीं होगा, इंपॉर्टेंट है, बोलना मत। Which section provides for removal of state chief information commissioner, कौन सेक्शन डील करती है ये, 14, 14। नेक्स्ट हमारे पास question number 28, which section deals with powers and functions of information commission. तो इनमें से कौन सेक्शन जो डील करती है power and functions of information commission को लेकर, वो करती है कौन सी, सेक्शन 15। नेक्स्ट है which section provides for making an appeal to public authority. तो कौन सी सेक्शन ये डील करती है इसके साथ, 16 है, 17 है, 18 या 19, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो इसका आंसर क्या होगा, 16। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, लेकिन कुछ पॉइंट्स भी नीचे वो भी याद रखना। Which chapter, which chapter deals with powers and functions of information commission. ऊपर सेक्शन थी, यहाँ पर कौन सी है, यहाँ चैप्टर पूछ लिया, लिया, ठीक है। तो कौन सा ये, अ, कौन सा चैप्टर डील करता है इस चीज़ के साथ, ये करता है चैप्टर नंबर 4, ठीक है। अब हमारे हुए क्वेश्चन ये सारे कंप्लीट Jk RTI act 2009 के, ठीक है। और दूसरा आपने सेंट्रल वाला भी पढ़ लेना है, और जो कॉमन चीज़ें हैं वो याद रखनी है आपने, ठीक है ना। कॉमन चीज़ें इनमें जैसे इसकी फ़ी जो है वो कितनी होगी, ठीक है। देखिए अब चीफ इन्फॉर्मेशन कमीशन जो होगा, ठीक है ना, सी आई सी, अगर स्टेट का चीफ इन्फॉर्मेशन कमीशन होगा तो उसमें आप देखेंगे उसको कौन किस तरह से अपॉइंट करा जाता है, उसको आप देखेंगे तो कमेटी अपॉइंट करती है। कमेटी में अगर आप देखेंगे ना, अपॉइंट सॉरी अपॉइंट करते हैं आपके पास कौन सा, गवर्नर करते हैं, ठीक है ना। अपॉइंट कौन करेगा, स्टेट की बात कर रहा हूँ, गवर्नर करेगा, ठीक है ना। लेकिन आप देखें कमेटी, कमेटी में होगा आपके पास चीफ मिनिस्टर, एक होगा फिर ओपोजिशन लीडर उस असेंबली का, ठीक है, लेजिस्लेटिव असेंबली का ओपोजिशन लीडर होगा, और एक होगा इनका कैबिनेट मिनिस्टर, स्टेट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये आगे भेजेंगे किसका, इसको नॉमिनेट करेंगे किसको, गवर्नर की तरफ। गवर्नर आगे क्या करेगा, इसको अपॉइंट करेगा किसको, चीफ इन्फॉर्मेशन कमीशन को। ये होगी कौन सी, जब वो स्टेट का होगा। लेकिन अगर इसमें सेंट्रल की बात करें तो सेंट्रल में आप देखेंगे कमेटी होगी, उसको हेड कौन करेगा, पीएम, प्राइम मिनिस्टर हेड करेंगे, और उसके साथ ओपोजिशन लीडर होगा एक, और साथ ही साथ एक कैबिनेट मिनिस्टर होगा, ठीक है ना। ये इसमें क्या करेंगे, इसको आगे क्या करेंगे, देंगे, मतलब इसमें नॉमिनेट करेंगे किसको, प्रेसिडेंट को, ठीक है ना, जो भी उन्होंने देना हुआ, ठीक है। तो वो प्रेसिडेंट फिर क्या करेंगे आगे उसको क्या करेंगे, अपॉइंट करेंगे, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान रखना, ये ये कॉमन है इसमें, ठीक है ना, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, बाकी जो भी थी चीज़ें वो ऊपर हमने बात कर भी ली है। यहाँ पर आप देखें ये आपके पास है कौन सा चैप्टर पाँच है, ठीक है। ये आप देखें यहाँ पर चैप्टर वन है, सेकंड है, थर्ड है, ठीक है ना, ये आप देख लें। और यहाँ पर आप देखें ये चैप्टर आपके पास कौन सा है, फोर्थ है और फिफ्थ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देख लेना, पांच चैप्टर सारे हैं इनमें, बस ये देख लेना प्रीलिमिनरी है, राइट इन्फॉर्मेशन एप्लीकेशन है, ये ध्यान में रखना, ठीक है। और लास्ट पे आपने देखना ये दो सेक्शन जो इंपॉर्टेंट है, बाकी तो हमने डिस्कस यहाँ पर कर, कर भी लिए। एक सेक्शन ट्वेंटी थर्ड है, एक है सेक्शन ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी थर्ड जो करती है किसके बारे में, रोल ऑफ गवर्नमेंट के ऊपर बात करती है, और ट्वेंटी फोर जो है वो power of government to make rules, इसके ऊपर क्या करती है, बात करती है, ठीक है। तो चलिए अब इसके साथ इस सेक्शन, इस चैप्टर और इन क्वेश्चन एमसीक्यूज के साथ हुई हमारी वीडियो कंप्लीट। आई होप जो आपके साथ यहाँ पर टॉपिक लाए हैं, जो एमसीक्यूज लाए हैं, जो क्वेश्चंस लाए हैं और जो वीडियो आपके साथ लाई है, आई होप आपको ये अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि उससे हर नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचती है। चलिए रखिएगा अपना health, take care, good bye.